दोस्तों इंसानी रचना से ज़्यादा रचनात्मक और खोबसूरत प्राकिर्तिकी रचना है जैसे नदी, पहाड, फल, पूल, पसु, पच्छी, आदी या संदर का वज स्वरूप है जिसे देखने मात्र से ही मन प्रसन हो उड़ता है और सांध का अनुभव होता है इनके आ आकार रंग और ध्वनी स्वरूप को देखकर मानो ऐसा लगता है जैसे इन्हें प्राकिर्तिक द्वारा बेहदी खोबसूरत ढंग से सहे जा गया हो खोबसूरत रंग और आकार का या अदवुत मेल आपको इन रंग भी रंगे पच्छीों के स्वरूप में देखनों को मि पाय जाते हैं लेकिन इने देखने की आपको खोईस हम पूरी कर देते हैं आज हम आपको दुनिया के 10 सबसे खोबसूरत पच्छीों की जानकारी देंगे साथ ही दिखाएंगे इनकी कुछ बेहद मनमोहक और रंग भी रंगे तस्वीरे नमबर 10 हाई सित मकाउ गहरे नीले में 5000 की आसपास है इनकी खासियत यह है कि यह दिखने में जितने खुबसूरत होते हैं उतने ही मीटे इनकी ध्वनी भी होती है हाई सित मकाउ ब्लू मकाउ के नाम से भी पहचाना जाता है नमबर 9 कील वील टूकेन इस रंग बिरंगे लंबी चोच वाले पच्छी का नाम कील वील टूकेन है इस पच्छी की लंबाई 20 सेंटीमीटर और वजन लगबग 4 किलो के आसपास होता है और इसकी चोच पर हरे लाल और पीले रंग का मिस्तरड है जो दिखने में बेहर आक कर सक और खूबसूरत लगती है अपनी लंबिक चोच का उपयोग यह पच्छी कीडे अंडे और चिपकरी को मार कर उसका सेवन करने के लिए करती है यह पच्छी दच्छी अमेरिका के जंगलों में पाये जाता है नमबर 8 उडड़क उड़क नामक यह पच्छी बत्तक पर लेती है यह पउरंगी पच्छी अपनी खूबसूरती और खास्य से किसी का भी मन मोच सकती है और ड़क नार्थ अमेरिका के जंगलों के दलदलों में निवास करता है और इनकी परजाती और संख्या दुनिया में बहुत ही सिमित है मध्यकार में इस खूबसूरत पच्छी को बोहेमियन बैक सिंग के नाम से जाना जाता है जो कि जातर उत्री अमेरिका कनाडा अलस्का और उर्योसिया के जंगलों में पाये जाती है इसकी चोच का आकार छोटा काले रंका होता है और सर पर एक काल की ताज होती है इस परज परज़ है ब्लू जय दुनिया के सबसे बुधिमान और सुन्दर पच्छी में से एक है और यह पूर्वी और मद्य उत्री अमेरिका के जंगलों में पाये जाते हैं इस पच्छी की खासियत यह है कि यह अपनी चोच से जय जय की धोनी निकालती है और साती यह अनेक पच् के अलामा इंसानी अवाज भी नकल करने में सच्छम होती है नेले रंके दिखने और जय जय की धोनी निकालने के कारण इस पच्छी का नाम ब्लू जय रखा गया है नमबर पांच अट्लांटिक पफिन अट्लांटिक पफिन नामक यह पच्छी उत्री अमेरिका और पूर् के छलांग लगाने की छमता भी कमाल की होती है या पाने में 60 मीटर की गयराई तक पहुँच सकते हैं और अपने पंको को एक घंटे में 400 बार फैला कर 55 माईल पर ती घंटे की तेजी से उड़ सकते हैं नमबर चार पिकॉक इस पच्छी का नाम पिकॉक है जिसे भारत में म मौर के नाम से भी जाना जाता है मौर की खासियत यह है कि इसके पंक बहुत लंबे गने और बहुत रंगी होती है भारती पच्छीों में से मौर की परजाती बहुत मसूर है और ये भारत देश का राष्टी पच्छी भी कलाता है सावन का मौसम आते ही मौर पहाड़ी नमबर 3 फ्लेमिंगो इस खुबसूरती पच्छी का नाम फ्लेमिंगो है जिसकी लंबाई चार से पांच फीट और वजन लगवग साड़ी तिन सो किलोगराम का होता है यह पच्छी दुनिया के कई देशों में पाया जाता है नारंगी और सफियर रंग का यह पच्छी दि चोज से मचली और समुद्री कीडों को पकड़ कर यह उनका सेवन करता है नमबर 2 इसकारलेट मकाव दुनिया के सबसे खुबसूरत और बाउरंगी पच्छीों में से एक इसकारलेट मकाव है यह तोते की परजाती वाला पच्छी है जिसे नार्त अमेर्क्या के कई लोगो 80-90 सेंटीमीटर तक होती है और इसका वजन 1.5 किलो से 2 किलो गराम तक होता है इसकारलेट मकाव के उड़ने की चमता भी कमाल की होती है और यह अपने पंक को लगातार तेजी से फैला कर 35 माईल परति घंटे की रबतार से उड़ सकता है नमबर 1 गोल्डन फेजेंट दुनिया के सबसे खुबसूरत पच्चियों की सूची में गोल्डन फेजेंट पहले अस्थान पर आता है इसकी खुबसूरती और रंग बिरंगी छबी इसे पहले अस्थान की योगे बनाती है सुनहरे और लार रंग के कारल इसे गोल्डन फ आई जाती है दोस्तों आपको इन में से कौन से पच्छी ज्यादा पसंद आए हमें कॉमेंट बाक्स में जरूर बताएं और साथ ही साथ हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद